एंटी ए यूजी सनेक्ट यानि निमिजनेक्ट सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रहुतास निमि है और आप सभी का सवागत हमारे यूटूब चैनल लिमिजनेक्ट पर दोस्तों आज की वीडियो हम सभी के लिए हद से ज्यादा इंपोर्टेंट होने वाली है क्यूंकि इस वीडियो में हम आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक के अंदर ऐसे कोशन दिखाने वाले हैं जो हर वार एक्जाम के अंदर आए हैं और जो दोस्त ये कहते कि कोश्चन रिपीट नहीं होते उन सभी के लिए आज एक बहुत बड़ा प्रूफ मैं देने वाला हूं हम आपको विल्कुल प्रूफ के साथ दिखाने वाले हैं कि कि किस तरह से रिसर्च के अंदर कोशन रिपीट हुए हैं और दोस्तों हमने एक टोपिक करवाया था टाइप ओफ रिसर्च उसके ऊपर ये वीडियो है हमारी कि कि किस तरह से टाइप ओफ रिसर्च में से कोशन रिपीट होते हैं हर बार तो दोस्तों इस वीडियो का पूरा ज़्यादा important है क्योंकि जब हम टाइप of research अच्छे से समझ पाएंगे तभी हम उन question का answer दे पाएंगे और दोस्तों अगर आपने हमारे वीडियो देखे लिए तो भी ये आपके लिए बहुत ज़्यादा important है क्योंकि हमें ये भी पता होना चाहिए दोस्तों कि टाइप of research में इसे किस तरह के question आते हैं और हमें उसे किस तरह कैसे attempt करना है तो दोस्तों ये वीडियो हम समय के लिए बहुत ज्यादा important होने वाली है तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना और दोस्तों मैं पूरे विश्वास के साथ कहता हूं कि आप हैरान रह जाएंगे ये वीडियो देखके और दोस्तों अगर आ हमारी आने वाली वीडियो को असानी से देख सके सबसे पहला हमारा पॉस्चन आता है वह है एक्शन रिपीट हुआ है अब देखते हैं आगे यह देखिए जून 2014 के अंदर यह कोशन है इसके अंदर रिसर्च श्ट्रीम ऑफ इमिडियेट अप्लिकेशन यह देखिए दोस यानि कि यह दोनों के दोनों कोशन सायम है इस चांशन रिषर्च आएगा तो अब हम अगे वह कोशन से अंदर को और इसके अंड न्दर योψ्ट आमिडियेट पहलगा होगा तो आजए हम देखते डिखसेज sticks अब हम यह कैसे बीट हुआ अब यह को उर्द देख चान 對ूि आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि इसमें जो बात कर रहा है इमिडियेट अप्लिकेशन की बात कर रहा है तो इसका अंसर आएगा आप देख सकते कि किस तरीके से यह रिपीट हो रहा है बार बार और आगे देखते हम जुलाई 2018 का जो कोश्चन पेपर है इसके अंदर फिर एक्षन रिसर्च के बारे में इन्हों ने यहां पर पूछा हुआ है और यहां पर आपको कही ना कहीं एक्षन रिसर्च के बारे मे क्लिव मिल जाएगा और वो आप बिलकुल असानी से लगा सकते हैं अब यह देखे दोस्तों यह जो मैं दिखा रहा हूँ आपको जुलाई 2018 का कोश्चन पेपर है इसके अंदर कोश्चन नमबर छे में एक्षन रिसर्च के बारे में पूछ लिया और कोश्चन नमबर साथ आप के अंदर दौबारा फिर इन्हों ने सिक्वेंस पोछ ले दोस्तों अब ड Ste coins हमने पीछे भी देंगे ती मैं ने आपको दिखाया था यह देखिए यहां पे ऑiken है और फिर इन्हों ने यहांपे जुलाई का जो पेपर है जुलाई 2018 का फैप्र यह देखिए यह जो पेपर है हमारा इसके अंदर इन्होंने सिक्वेंस पूछी हुई है यहाँ पर यह देखिए तो आप देख सकते कि एक ही कोश्चन वो बार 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 रिपीट हो रहा है और अगर एक इनसान इस कोश्चन को एक बार कर लेता तो उसे सिक्वेंस पता चल जाकी है और दोबार रिपीट होने पर वो गज़ती नहीं करेगा अब देखते हैं दोस्तों आगे हम किस तरी के से रिपीट हुआ है यह कोश्चन अब देखिए दिसंबर 2018 के अंदर दिसंबर का अभी जो पीछे पेपर हुआ था पहले तो उसके अंदर देखिए कोश्चन नंबर देखते हैं आगे किस तरी के से रिपीट हुआ है यह अब भी जैसे कि हमारा एक्जाम हुआ था जूम 2019 का उसके अंदर हम देखते हैं अब यह देखिए दोस्तों यह है कोश्चन नंबर साथ इसके अंदर भी किरियात्मक सोथ के बारे में इनोंने पूछ लिया यानिकि ए सब्सक्राइब कर सकते हैं इसके अंदर हम आपको सभी टैन यूनिट के स्टडी नोर्स देते हैं इसके साथ साथ 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक ओल्ली एर कोशन पेपर देते हैं विद टोपिक वाईज कोशन जैसे कि आज तक विसर्च के कोशन आ चुके हैं वह हमने अलग करके हैं टीचिंग के कोशन अलग करके इस तरिके से सभी 10 यूनिट के हैं आपको अलग-अलग किये हुए मिलेंगे जिससे आप बिल्कुल असानी से कि इसके साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के लाइब आइव मौक टेश्ट देते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा पेड़ कोर्स जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस वाटसब नंबर पर कॉंटेक्ट कीजिए यह देखिए 3 दिसमर 2019 मौर्निंग शेफ्ट का पेपर है और इसके अंदर देखे कोश्चन नंबर आठ यह आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे और इसके अंदर एक और देख सकते कि किस तरह से कोश्चन रिपीट हो रहा है और दोस्तों इन सभी कोश्चन की एक्स्प्लेनेशन करना और उनके बारे में पताना संभव नहीं हो पाता तो अभी आज की वीडियो में केवल हम यह देख रहे हैं कि कौन से question और किस तरह से repeat हो रहे हैं और आगे यही question मैं दोवारा फिर दिखाता हूँ आपको किस तरह से repeat हुआ है अब यह देखे यह 4 दिसंबर 2019 morning shift का paper है और इसके अंदर यह देखे यह हमारा question number है 20 यह देखे यह 20 number question आप देख सकते हैं और इसके अंदर जो option number 4 है action research तो यह question research कितनी बार पूछा गया है तो यह question हमारे लिए बहुत ज्यादा important है दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो रियल में अच्छे लग रहे है तो प्लीज इस वीडियो को like कीजिए share कीजिए और comment कीजिए ठीक है और अब हम आगे देखते हैं दोस्तों आगे ऐसे कौन से question ह हैं जो 2012 से लेके 2019 तक repeat हुए है type of research में से अब इसके अलावा और question देखते हैं दोस्तों research के अंदर ऐसे question हैं कौन से question हैं जो बार बार repeat होता है वो यह export factor research है इसके बारे में आपने सुना होगा और या फिर की हुई होगी तो यह भी हमारे एक important question है इसमें से भी question आते हैं इ question यह question भी काफी बार repeat होता है अब यह देखिए जुलाई 2016 का question है इसमें फिर इन्होंने export factor के बारे में पूछ लिया और और देखते हम किस तरीके से यह repeat हुआ है तो दोस्तों यह हमारे लिए करना बहुत जरूरी है इस तरीके से और यह देखिए जनवरी 2017 का question paper है इसके अ है तो दोस्तों अधर आपको यह पता चल जाते कि ऐसे कौनशे question है जो बार-बार repeat हो रहे है तो बहुत असानी हो जाती है अब यह देखिए नवंबर 2017 का question है इसमें फिर से एक्सपोस्ट फैक्टो के बारे में पूछ लिया तब देखिए दोस्तों हमें दो कोर्शन पता चल गए एक तो एक्सपोस्ट फैक्टो रिशर्च इन दोनों को अच्छे से कर ले तो कर लेते तो हमारे बहुत ज्यादा chances बनते हैं कि यह दोनों कोशन हम बिल्कुल यह देखिए कर्योत्तर वीधी को हम कहते है एक्सपोस्ट फैक्टो वीधी कहते हैं दोस्तों तो इस तरीके से आप देख सकते कि 2012 से लेकर 2018-19 तक कोशन बार बार रिपीट हो रहे हैं लेकिन हम क्या है कि हम उस पर फोकस नहीं कर रहे हमें उनके बारे में पता नहीं है और हंटे का बटन जरूर दबाएए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज को असानी से देख सकें थैंक्यो दोस्तों